गीटर में आपने ये बारियली होल देखी होगी तो इनका काम क्या है दरसल इनका में काम ये है कि आवास को निकलना जब गीटर की इस्टिंग को खीचा जाते है तो वाइब्रेशन गीटर की होल की अंदर जाती है इसके बाद ही आवास निकलती है अगर होल नहीं होती है तो वो इलेक्ट्रोनिक की तोर से सीधा इस्पिकर से बसती है। इसलिए modern guitar में और electronic guitar में ये hole देने की जरुवत ही नहीं परती है। नमब टू, जो रोजाना तीखा खाना खाती है, वो दूसरे की मुकबले ज्यादा सलों तक जीती है। पर सब केस में ये देखा नहीं जाती है, पर ज्यादातर केस में ये देखा जाती है। नमब टू, हनी कभी expired नहीं होते, फिर भी उसकी bottle में expired date क्यों होती है। हमें कई बार ये कहा जाता है कि हनी जितना पुरानी होती है, उतना ही अच्छी होती है। दरसल कमपनी में हनी में पानी मिलाया जाती है, और कुछ समय बार वो पानी फेपराइस हो जाती है, और हनी जेली जैसी हो जाती है। हनी खरफ नहीं होती है, पर हमें ऐसा लगता है कि हनी खरफ हो जाती है। क्योंकि कमर्शियल पोड़क में एक्सपैरी डेट लिखना जुरूरी होते हैं, बाट एक्च्छीली हनी कभी खरफ नहीं होती है। अपने ये चीज तो जोरूर देखी होगी, जिनके उपर ये लिखा होती है कि Do Not Eat, ये देखके हमें लगता है ये पाजोनस है, इसलिए इसके उपर Do Not Eat लिखा होती है, लेकिन एक्च्छीली में ये पाजोनस नहीं होती है, ये खाने से हमारे गले में अटक सकती है और उसने उसको अच्छे कपड़े पैनाया और एक शूट कराया, ये फोटो शूट इतना कमल का हुआ कि ये एक मोडेल बन गया, तो थैंक्यू फर वासिंग, वीडियो अच्छी लेगे तो लाइक करना, चैनल को सस्क्राब करके बेल आइकन को जुरूर प्रेस करना, क्योंकि ऐसे ही एमेजिंग फैट की वीडियो इच चैनल पर अप्लोड करते रहते हैं, तो मिलते हैं नेक्स वीडियो में, सी यू सून